जय हिंद एवरीवन, मैं साहिल कुमार आप सबका AFCAT MANIA वेलकम करता हूं। एंड यस, AFCAT MANIA भाई DEFENCE MANIA का ही पार्ट है, अब बार बार मत पूछा करो, ठीक है। सो यस, 75 हार्ड चैलेंज का सेकेंड डे है आज एंड आपको टॉपिक दिए थे मैंने मैथ्स, इंग्लिश, रीजनिंग, जीके के। जो जीके वाला पोर्शन है वो मैं अभी कवर करने वाला हूँ, राइट। 8 पीएम आपको ये वीडियो मिल गई होगी, आप देख रहे होंगे। And yes, I am proud of you all, जितने भी लोग टारगेट्स पूरे कर रहे हैं और मुझे शेयर कर रहे हैं, अच्छा लगता है आपके लिए भी। जब आप शेयर करते हो तो एक मोटिवेशन भी मिलती है आपको भी और मुझे भी, दोनों को, कि चलो ठीक है आप लोग फॉलो कर रहे हो और चीज़ें चेंज हो रही हैं one by one. And trust me, आज के लेक्चर के बाद मतलब ऐसा किसी भी एग्जाम में बैठोगे ना और वहां पे अगर गवर्नर जनरल एंड वायसराय के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आएगा आप डेफिनेटली कर लोगे। बहुत मुश्किल से शॉर्ट किया है एंड कल के वीडियो पे आपने बहुत सारा प्यार दिखाया, उसके लिए थैंक यू सो मच। कुछ लोगों को डाउट था कि सर आर्टिकल कौन से पढ़ने हैं, तो मैं बताता हूँ। आर्टिकल आप कोई भी अगर घर पे न्यूज़पेपर आता है इंग्लिश का तो आप उसको उठा के कोई भी एडिटोरियल पढ़ सकते हो, अदरवाइज कोई बुक पढ़ते हो तो वहां से कुछ पेजेस रीड कर लो एंड आराम से 200 वर्ड पढ़ने के बाद जो भी आपको वोकैब मिले उनको नोट डाउन करो। ये आपको डे टू डे लाइफ में इंप्रूव करेगा, नॉट ओनली एग्जाम में, AFCAT एंड सीडीएस में, बाकी किसी भी चीज़ में, ठीक है। एंड ये जितने भी टॉपिक्स आज आपने टारगेट कवर किए थे, तो सेकेंड डे का जो मॉक है वो भी अपलोड हो गया है। अपलोड का मतलब कि आप यहाँ पे जाके चेक करना, यहाँ पे आपको अपलोडेड दिख जाएगा। ये सेकेंड डे है, कुछ नहीं, टेस्ट ऐप ओपन करना है, लॉग इन करने के बाद टेस्ट सीरीज पे क्लिक करना है, 75 हार्ड पे क्लिक करना है एंड डे सेकेंड। एंड ये मॉक्स जो आप दे रहे हो या जो टारगेट है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आप सबके लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है आज का governor, governor general and Bengal, sorry viceroy of India. मैंने जैसे बताया आपको कि आप कोई भी एग्जाम दे रहे होंगे, इस पे क्वेश्चन बनेगा, तो आप इस वीडियो को सेव करके रख लो, क्योंकि जब भी रिवाइज करोगे आपका बहुत ही प्यार से रिवीजन हो जाएगा। एकदम एकदम एक लाइन से इसको ना सॉर्ट करके रिसोर्सेज आपको समझा दिया है। देखो कहानी स्टार्ट होती है, आपको याद होगा कल के लेक्चर में मैंने आपको एक चीज पढ़ाई थी कि 1756 ईस्वी में हमारी ब्लैक होल ट्रेजेडी हुई थी एंड सत्रह सौ सत्तावन में बैटल ऑफ प्लासी हुई थी, राइट। तो जब बैटल ऑफ प्लासी हुई थी वो किसके बीच में हुई थी? तो रॉबर्ट क्लाइव के बीच में, जिसका साथ दिया था, अ, सिराजुद्दौला के सेनापति मीर जाफर ने और तीन व्यापारियों ने। वर्सेस में कौन था? हमारे बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला। तो उस टाइम पे जो ब्रिटिश गवर्नर था जो बंगाल का था वो था रॉबर्ट क्लाइव। तो अगर आपसे कभी भी पूछे कि फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल, ध्यान रखना केवल गवर्नर है ये, फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल कौन था, तो वो आपके बने रॉबर्ट क्लाइव जी। इसके बाद आपको पता है सत्रह सौ चौंसठ में बैटल ऑफ बक्सर होता है और बैटल ऑफ बक्सर भी हम हार जाते हैं। हारने के बाद ड्रेन ऑफ वेल्थ शुरू हो जाता है, यानी कि आपको बताया, आगे बताऊंगा मैं कि बहुत सारी नीतियां आती हैं। एक एक्ट आता है जिसको हम बोलते हैं रेगुलेटिंग एक्ट। रेगुलेटिंग एक्ट ये बोलता है कि आज के बाद गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कहा जाएगा। तो first governor general of Bengal कौन बनेंगे? वॉरेन हेस्टिंग्स। अगर आपसे ये पूछे कि भारत का पहला गवर्नर कौन था? Robert Clive. First governor general कौन था? वॉरेन हेस्टिंग्स। उसके बाद एक एक्ट आता है चार्टर एक्ट 1833 में, जिसमें आपको बताया जाता है कि आज के बाद जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल है वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहा जाएगा। यानी कि अभी तक हम बंगाल और जो प्रेसिडेंट थे, अंग्रेज कहते हैं कि भाई अभी तक हम बंगाल में ही अपना वो कर रहे थे, आज के बाद हमें फुल इज्जत चाहिए, आज के बाद हम गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहलाएंगे। So first governor general of India कौन कहलाते हैं? विलियम बेंटिक जी। उसके बाद आपका आएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 में, जिसके बाद फर्स्ट वायसराय बनेंगे इंडिया के कौन? कैनिंग जी। अच्छा, इसके बाद अब जो मेन क्वेश्चन आता है, देखो फर्स्ट वायसराय ऑफ इंडिया कौन बने? कैनिंग जी। 1947 में भारत आजाद हो रहा है और अभी वायसराय ही चल रहे थे, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। तो जो लास्ट, जो लास्ट आपके वायसराय बनेंगे वो कौन बनेंगे? तो आप बोलेंगे कि सर लास्ट वायसराय बनेंगे माउंट बेटन। कौन बनेंगे? जो भी इनका स्पेलिंग होगा माउंट बेटन जी, ठीक है। अच्छा, इनको तो जी क्या ही लगाना, लूट पाट के गए हैं भारत को, माउंट बेटन बोलो बस, लॉर्ड भी मत लगाना कहीं भी, मैंने भी नहीं लगाया, ठीक है। तो माउंट बेटन। अच्छा, 1947 में ही जब इंडिपेंडेंस एक्ट आता है तो वहां पे क्या किया जाता है कि वायसराय की पोस्ट को हटा के, वायसराय को चेंज करके वापस से गवर्नर जनरल रखा जाता है। यानी कि माउंट बेटन कौन ब-, क्या बनेंगे? वो लास्ट वायसराय बनेंगे। अब पोस्ट चेंज हो गया तो वायसराय को कहा जाने लगा गवर्नर जनरल। तो अगर आपसे कोई पूछे कि first governor general of independent India, यानी आजाद भारत का पहला गवर्नर जनरल, तो कौन बनेगा? वो सेम बंदा होगा, क्योंकि बस रैंक चेंज हुई है, यानी कि वायसराय को ही चेंज करके आपका रख दिया गया है governor general of free India. देखो first governor general of India कौन बनेगा? William Bentinck. First governor general of free India कौन बनेगा? 1947 में कौन बनेगा? क्योंकि दोबारा चेंज हुआ है, तो आप बोलेंगे माउंट बेटन जी। और जब माउंट बेटन हटते हैं तो जब आपसे पूछेगा कि last governor general of India कौन बना, तो वो बनते हैं हमारे सी राजगोपालाचारी जी। सी राजगोपालाचारी जी। आई होप ये कंफ्यूजन दूर हो गई होगी। ध्यान रखना, first governor of Bengal Clive, governor general of Bengal Warren Hastings, first governor general of India William Bentinck, first viceroy of India Canning. उसके बाद लास्ट वायसराय ऑफ इंडिया 1947 में कौन था उस टाइम पे? तो माउंट बेटन। अब वायसराय की पोस्ट को वापस से लोग गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बोलते हैं, तो last governor general of free India, मैं रिपीट कर रहा हूं, फ्री लग गया यहां पे, इंडिपेंडेंट इंडिया कौन बनेगा? लॉर्ड, यही लॉर्ड छोड़ यार, माउंट बेटन। और माउंट बेटन को हटा के जब सी राजगोपालाचारी आएंगे तो क्या बोला जाएगा कि जो लास्ट गवर्नर जनरल कौन बने फ्री इंडिया के, तो वो बने हमारे सी राजगोपालाचारी जी। अब ये कुछ और भी लोग हैं जिन्होंने कुछ काम किए थे इंडिया के अंदर, उनके काम के बारे में आपसे पूछा जाता है। बेसिकली मचाया तो बस लूट ही था, लेकिन फिर भी कुछ काम इंपॉर्टेंट है जिनके बारे में हम जानते हैं। तो आपके सामने ये जो भैया हैं इनको बोलते हैं कर्नवालिस, राइट। अब कर्नवालिस के बारे में खास बात बस एक चीज है कि ये इनके टाइम पे परमानेंट सेटलमेंट आया था। क्या आया था? परमानेंट, ध्यान रखो, परमानेंट सेटलमेंट। ये कहां पे हुआ था? ये बंगाल में हुआ था, याद रखना।
कर्नवालिस के टाइम पे परमानेंट सेटलमेंट हुआ था। उसके बाद आएँगे आपके लॉर्ड वेल्सली। मैं बस ने, मैंने, मैंने बस इंपॉर्टेंट वालों को भाव दिया है और उन्हीं की फोटो वोटो लगाई है, बाकी नहीं। तो कौन आएँगे? लॉर्ड वेल्सली। अच्छा, वेल्सली के टाइम पे सबसे ये सब्सिडरी अलायंस आएगा। क्या आएगा? सब्सिडरी अलायंस। सब्सिडरी अलायंस, ध्यान रखना, सब्सिडरी अलायंस। तो हमने दो चीजें देखी, कर्नवालिस के टाइम पे परमानेंट सेटलमेंट आया। आपसे क्वेश्चन पूछता है AFCAT में कि परमानेंट सेटलमेंट किसके टाइम पे था? कर्नवालिस के टाइम पे। सब्सिडरी अलायंस के टाइम पे कौन था? तो आपके वेल्सली, ठीक है। इसके बाद हमारे आते हैं विलियम बेंटिक जी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि विलियम बेंटिक कौन थे, यहां ध्यान से देखो, विलियम बेंटिक कौन थे? तो फर्स्ट Governor General of India. इनके टाइम पे क्या होगा, तो इनके लिए सबसे फेमस है कि इन्होंने सती प्रथा को एबोलिश किया। सती प्रथा को एबोलिश किया यानी कि खत्म कर दिया जड़ से। सती प्रथा यहां पे आपकी खत्म हो गई है। तो ये तीन लोग हुए। इसके बाद आगे आते हैं, उसके बाद हमारे आते हैं डलहौजी भैया। अब देखो डलहौजी भैया जो है ना, इनके पास बहुत सारी चीजें हैं। मैं आपको बताता हूं डलहौजी भैया क्यों फेमस हैं। पहली की, पहला ये कि इन लोगों ने बॉम्बे से सबसे पहले जो रेलवे लाइन बिछी थी, रेलवे लाइन बिछी थी वो कहां से कहां चली थी? बॉम्बे से थाने, इन्हीं के टाइम पे हुई। बॉम्बे टू थाने इन्हीं के टाइम पे हुई। किसके टाइम पे? डलहौजी के टाइम पे, ठीक है। इसके बाद पीडब्ल्यूडी यही बिठाएंगे, राइट। और छोटी मोटी चीजें हैं इन्हीं के टाइम पे डल। तो जो सबसे फेमस है वो है आपका रेलवे वाला। उसके बाद हमारे आएंगे लॉर्ड कैनिंग भैया। मैं बार बार कह रहा हूं इनको लॉर्ड बोलने की कोई नीड नहीं है, टाइपिंग वाले की सैलरी काटूंगा मैं, ठीक है। अच्छा, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे क्या हुआ था? तो हमारा रिवोल्ट हुआ था किसका? 1857 का। आप जब चीज़ों को याद रखोगे तो आपके माइंड में सारी चीज़ें बैठ जाएंगी, आप भी पढ़ पाओगे। क्या हुआ था ध्यान रखना। तो आप बोलेंगे कि इन्होंने इनके टाइम पे ही 18, आपसे पूछेगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के टाइम पे कौन थे, तो आपको बताना पड़ेगा कि भैया ये हमारे लॉर्ड कैनिंग जी थे, ठीक है। और इन्हीं के टाइम पे जो ईस्ट इंडिया कंपनी की मोनोपोली थी उसको एबॉलिश कर दिया गया था इंडिया में कि भैया अब तुम यहाँ पे ट्रेड नहीं करोगे। इनके अलावा तीन नमूने और थे जिनमें था एक कर्जन। अब जो कर्जन था इसके टाइम पे बंगाल का पार्टीशन हुआ, ठीक है। उसके बाद हमारे आएंगे लॉर्ड मिंटो जी। कौन आएंगे? लॉर्ड मिंटो। लॉर्ड मिंटो के टाइम पे दो तीन चीजें बहुत अच्छी अच्छी हुई हैं, जैसे क्या, स्वदेशी मूवमेंट, यानी हमारा मूवमेंट आगे बढ़ा। सूरत स्प्लिट सेशन, मतलब सूरत में जो सेशन हुआ था कांग्रेस वाला, वहां पे इस जहां पे कांग्रेस नरम दल गरम दल में स्प्लिट हुई थी, वो भी उसके टाइम पे कौन था, तो आपसे पूछेगा तो आप बताएंगे Lord Minto. And Muslim League establish कब हुआ था, यानी कि मिंटो के नाम पे तीन उपलब्धियां हैं। क्या, उसी के काल में स्वदेशी मूवमेंट हुआ है, उसी की क्लास, उसी की क्लास, उसी के काल में आपका सूरत स्प्लिट सेशन हुआ है कांग्रेस का, कांग्रेस दो पार्टों में बट गई है, और उसी के टाइम पे मुस्लिम लीग की भी स्थापना हुई है। उसके बाद आपका हार्डिंग आएगा। हार्डिंग सबसे पहले आते ही क्या करता है, हार्डिंग दरबार जो हुआ था उसमें बंगाल पार्टीशन को कैंसिल कर देता है, ठीक है, और कैपिटल को कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट कर देता है। ये शिफ्ट तो ऑर्डर करता है 1911 में, लेकिन एक्चुअली जो कैपिटल शिफ्ट हुई थी वो हुई थी आपकी 1912 में। और उसके बाद आपका चेम्सफोर्ड आएगा। चेम्सफोर्ड के टाइम पे इंपॉर्टेंट चीजें क्या है, लखनऊ पैक्ट हुआ था, च-, चंपारण सत्याग्रह हुआ था, रॉलेट एक्ट जिसको ब्लैक लॉ बोलते थे वो हुआ था, और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आपका जलियांवाला बाग एंड मास्केयर, यानी जो जलियांवाला बाग कांड हुआ था 13 अप्रैल 1919 वाला, ये चेम्सफोर्ड के टाइम पे ही हुआ था। और इसी टाइम पे देखो ब्लैक, ये ब्लैक लॉ के उपलब्ध में ये लोग इकट्ठे होंगे, वहां पे जलियांवाला बाग हो जाएगा, एंड फिर उसके अपोजिशन के वजह से हमारा non cooperation movement and Khilafat movement जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो Curzon, Hardinge, Chelmsford, Dalhousie, Canning, Cornwallis, Wellesley, William Bentinck और ये कुछ फर्स्ट गवर्नर, इन सबके नाम आपको याद रखना है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड यस, लास्ट वीडियो पे यार आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स आए थे, मैं आपको बताया था कि छोटे छोटे टॉपिक्स में आपको डेली AFCAT MANIA प्रोवाइड कर दिया करूंगा टिल AFCAT Exam। तो आपको टारगेट फील, मतलब टारगेट कंप्लीट करके कितना अच्छा लग रहा है, या फिर एक जो सेंस ऑफ अचीवमेंट आती है, आप अपनी फीलिंग्स को कमेंट सेक्शन में जरूर लिख देना। यही एक मोटिवेशन है हमारे लिए, स्पेशली मेरे लिए, कि चलो ठीक है आप लोग ढंग से पढ़ रहे हो एंड थोड़े से एक्सप्रेसिव बनो। एंड आप टॉपिक की डिमांड कर सकते हो कमेंट सेक्शन में कि आपको कौन-कौन से टॉपिक पे लेक्चर चाहिए। हमारे पास 75 डेज है, मैं मस्त रोज आपके लिए लेक्चर लेके आते रहूंगा। थैंक यू सो मच। कल मिलेंगे फिर से एक नए टारगेट के साथ और एक नए लेक्चर के साथ। जय हिंद, टेक केयर।